Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, in the last class I taught you about the use of keep on, remain and go on. Okay friends, उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है और पिछली क्लास में जो मैंने सेंटेंस दिए थे होमवर्क के लिए, अगर आपने बनाया है तो अभी आप मैच कर लीजिए। ये रहा, अगर आपने सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है तो मैच कर लीजिए, अगर कहीं गलतियां हैं तो उसे सुधार लीजिए। Okay friends, friends today I am going to teach you about the use of used to. Okay friends, so let's start the class of the day. Friends, used to, what is used to? इसका इस्तेमाल हम किस तरह के सेंटेंसेस के लिए करते हैं? ओके फ्रेंड्स, ज़्यादातर लोगों को पता है कि जब सेंटेंस के अंत में या करता है, या करता था, या करती थी, या करते थे, ऐसा हो तभी हम यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। बट ऐसा नहीं है। सेंटेंस के अंत में ता था, ते थे, ती थी ऐसा भी रहता है तो भी हम यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। ओके फ्रेंड्स, सेंटेंस बनाते हुए हम समझेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ सेंटेंसेस लिख रखे हैं। वे लोग मेरे घर आया करते थे, तो ये चीज़ आया करते थे की जगह पर हम बोल सकते हैं कि वे लोग मेरे घर आते थे। मीन्स पास्ट में किसी काम की कंटिन्यूटी को बताई जाती है तो वैसे सेंटेंसेस के लिए हम यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो वे लोग मेरे घर आया करते थे, इस सेंटेंस को हम हिंदी में ऐसे भी बोल सकते हैं कि वे लोग मेरे घर आते थे। ओके फ्रेंड्स, यानी कि ता था, ते थे, ती थी भी लास्ट में रहे तो भी हम वैसे सेंटेंसेस को यूज्ड टू लगाकर बनाते हैं। सिर्फ लाइक यानी पसंद वर्ब और जानना वर्ब छोड़कर बाकी सभी वर्ब के साथ हम अगर ताथे ती थी रहे तो यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। अभी हम इसको हम बनाते कैसे हैं? What is the structure of the sentence? Subject plus used to plus V one plus object plus others. Okay friends, तो अभी हम सेंटेंस बनाते हुए समझते जाते हैं। वे लोग मेरे घर आया करते थे, तो they used to come to my house. वह मुझे किताबें देता था, मतलब दिया करता था, तो he used to give me book. मैं आठ बजे स्कूल जाता था, यानी कि जाया करता था। I used to go to school at eight o'clock. उसके पिताजी उसे पढ़ाया करते थे। His father used to teach him.
वह धुएं का आदी हो गया है। अब ये अलग टाइप का सेंटेंस है। ये जो दोनों सेंटेंसेस मैंने लिखे हैं इसमें भी यूज्ड टू का ही इस्तेमाल होता है। वह धुएं का आदी हो गया है, मुझे धूल की आदत हो गई है। ओके फ्रेंड्स, तो इसका बनेगा he is, इसमें इज लगेगा क्योंकि ये प्रेजेंट टेंस है, है आ रहा है, इसलिए he is used to smoke. मुझे धूल की आदत हो गई है, I am used to dust. Okay friends, जब भी आदत वाली बात इस तरह की दी हो कि वह धुएं का आदी हो गया है, मैं इस शहर का अभ्यस्त हो गया हूँ, वह धूल का आदी हो गया है, तो ऐसे सेंटेंसेस को भी हम यूज टू लगा कर ही बनाते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर प्रेजेंट में हो तो is R M लगाकर बनाएंगे, अगर पास्ट में हो तो उसको हम वाज वर लगाकर बनाएंगे। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अभी इसका हम अगर नेगेटिव बनाएंगे तो कैसा होगा? नेगेटिव में आप या तो यूज टू को एज अ हेल्पिंग वर्ब भी इस्तेमाल कर सकते हैं नेगेटिव में और इंट्रोगेटिव में और क्वेश्चन वर्ड में, या उसके साथ हम डिड लगाकर बना सकते हैं। जैसे वे लोग मेरे घर आया करते थे, तो इसमें अगर नहीं लगाते हैं कि वे लोग मेरे घर नहीं आया करते थे, तो हो जाएगा they did not use to come to my house. जब हम डिड लगाएंगे तो यूज से डी हट जाएगा, यानी कि उसका थर्ड फॉर्म या सेकंड फॉर्म नहीं लगेगा, फर्स्ट फॉर्म लगेगा। ओके फ्रेंड्स, तो they did not use to come to my house. अगर हम इसका इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो इंट्रोगेटिव का फॉर्मूला आप अच्छी तरह से जानते होंगे, क्या से शुरू होने वाले सेंटेंसेस का फॉर्मूला। तो इसका भी हम इंट्रोगेटिव बनाएंगे। क्या वे लोग मेरे घर आते थे या आया करते थे? Did they use to come to my house. क्या वह मुझे किताबें देता था? Did he give me books. Okay friends, interrogative बनाएंगे तो हम डिड पहले लगा देंगे और यूज का पहला फॉर्म। अभी हम इसका क्वेश्चन वर्ड कुछ लेते हैं कि वे लोग तुम्हारे घर क्यों आते थे या आया करते थे। Why did they come to your house. तुम कहाँ जाया करते थे, यानी कि तुम कहाँ जाते थे। Where did you use to go. Okay friends, इस तरीके से क्वेश्चन वर्ड, इंट्रोगेटिव, नेगेटिव बना सकते हैं हम डिड लगाकर। अभी हम कुछ करते हैं प्रैक्टिस, और ज़्यादा सेंटेंसेस लेकर प्रैक्टिस करते हैं। ओके फ्रेंड्स, वह बचपन में दूध नहीं पिया करता था, यानी कि नहीं पीता था। He did not use to drink milk in childhood. वे लोग उस पेड़ पर चढ़ा करते थे। They use to climb on the tree.
हम लोग उस नदी में नहाया करते थे। We used to take bath in that river. क्या तुम मुंबई जाते थे? Did you use to go to Mumbai. मैं कुत्ता पालता था, यानी कि मैं कुत्ता पाला करता था या मैं कुत्ता रखा करता था। I used to keep dog. क्या वे लोग तुमसे मिलते थे? Did they use to meet you. क्या तुम्हारे पिताजी तुम्हें पढ़ाते थे? Did your father use to teach you. क्या तुम्हारा भाई स्कूल जाता था? Did your brother go to school. वह तुम्हें क्यों गाली दिया करता था? Why did he use to abuse you. वह कुत्ता क्यों भौंकता था? Why did that dog use to bark. Okay friends friends अगर प्रेजेंट में ऐसा सेंटेंस होता है कि वे लोग हर शनिवार को या रोज़ मेरे घर आया करते हैं या वे लोग मेरे घर आया करते हैं, तो ऐसे सेंटेंसेस को आप यूज टू लगाकर मत बना देना कि आया करते हैं, जाया करते हैं, इस तरह का हो तो फिर यूज टू लगता है, ऐसा मत समझना। प्रेजेंट में अगर इस तरह का सेंटेंस हो कि वो लोग मेरे घर आया करते हैं तो उसको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के हिसाब से ही बनाएंगे, जैसे they come to my house, तो इसमें हम यूज टू नहीं लगाएंगे जो प्रेजेंट में होगा। जैसे वह स्कूल जाया करता है, he goes to school, यहाँ पर हम ऐसा नहीं बोलेंगे he use to go to school, ऐसा नहीं बोलेंगे। ओके फ्रेंड्स, काफ़ी स्टूडेंट्स मेरे क्लास में ऐसा गलतियाँ करते हैं, इसलिए मैं आपको बताना ज़रूरी समझ रहा था। ओके फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस तरीके से आप भी सेंटेंसेस को क्रिएट कीजिए, एक स्ट्रक्चर्स सीखिए और उससे बहुत सारे सेंटेंसेस क्रिएट कीजिए और उसका प्रैक्टिस कीजिए इंग्लिश में ट्रांसलेट करके। मैं वादा करता हूं कि आप कुछ ही दिनों में इंग्लिश बोलना शुरू कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किया कीजिए, कमेंट भी ज़रूर किया कीजिए, और अगर आप सचमुच इंग्लिश सीखना चाहते हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आप इंग्लिश घर बैठे सीखते रहे, वो भी मुफ्त में। तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद।